नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपको फिर से एक नए वीडियो में। और काफ़ी दिनों के बाद दोस्तों आज ये वीडियो आई है मेरे चैनल पे, क्योंकि कुछ मैं अपने निजी ज़िंदगी में स्टडी को लेकर बहुत ज़्यादा बिजी था, लेकिन अब मैं कोशिश करूंगा कि रेगुलर आपके लिए सप्ताह में कम से कम चार या पाँच वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आऊँ। लेकिन आज का ये जो वीडियो है वो आपका एजुकेशन के बारे में होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, मैं जो हूँ अभी बीपीएससी की तैयारी कर रहा था, जो कि हाल ही में आपको पता है कि बिहार में एक बहुत बड़े लेवल पर यहाँ पे शिक्षक की बहाली आई हुई है, जिसके अंतर्गत मैं यहाँ पे अपना तैयारी कर रहा था। और आज का ये जो वीडियो है दोस्तों वो एक रिव्यू वीडियो होने वाला है। किसके ऊपर रिव्यू वीडियो होगा तो अड्डा 247 के ऊपर ये वीडियो रिव्यू होने वाला है। तो दोस्तों मैंने फॉर्म जो भरा था वो फरवरी में मैंने फॉर्म भरा था। उसके बाद मेरे पास उतने ज़्यादा टाइम नहीं था कि मैं खुद से चीज़ों को इंटरनेट से या फिर बुक्स वगैरह से पढ़ूँ, तो मैंने सिंपली इंटरनेट पर सर्च किया कि कम टाइम में पीजीटी के लिए 11 ट्वेल्थ के लिए कंप्यूटर साइंस का सिलेबस जो है वो मेरे को कहाँ से मिल जाए, यानी एक कोर्स मैं परचेज करने की सोच रहा था और उसके अंतर्गत मैं कोर्स को ढूंढ रहा था। तो मेरे को मिला अड्डा 247, जहाँ पे विवेक कुमार पांडे जो टीचर थे वो पढ़ा रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसके कोर्स को परचेज कर लूँ और मैं करीब 800 रुपया के आसपास में उस कोर्स में मैंने इनरोल कर लिया। लेकिन दोस्तों कोर्स में इनरोल करने के बाद शुरुआत में मेरे को तो लगा यार ठीक ठाक पढ़ा रहा है और सब सारे सब्जेक्ट वहाँ पे करीब कंप्यूटर साइंस के पंद्रह सब्जेक्ट थे, पंद्रह टॉपिक थे, मैंने पंद्रह टॉपिक वहाँ से पढ़ लिए। लेकिन जब मैं क्वेश्चन वगैरह प्रैक्टिस करने लगा, जब मैं क्वेश्चन लगाने लगा तो ऐसा पता चलने लगा कि विवेक कुमार पांडे ने अपने सिलेबस में वो सारे चीज़ों को इंक्लूड ही नहीं किया है। यहाँ पे दोस्तों मैं विवेक कुमार पांडे को यहाँ पे ना ही नेगेटिव बोलूँगा ना ही पॉजिटिव बोलूँगा, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग, मेरा एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग दोस्तों उनका जो सिलेबस है बहुत ज़्यादा अच्छे लेवल का नहीं है। और अगर आप स्टेट की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि बिहार में बीपीएससी से पहले स्टेट आपको क्वालिफाई करना होता है, तो अगर आप स्टेट की पढ़ाई कर रहे हैं तो उसके पर्पस से दोस्तों मैंने उस कोर्स को परचेज किया था, लेकिन उस पर्पस से भी जो सिलेबस वो पढ़ा रहे थे वो भी सफिशिएंट नहीं था। यहाँ पे मैंने सारे चैप्टर, मैंने सारे जितने भी पंद्रह टॉपिक्स थे, पंद्रह टॉपिक्स को मैंने उनसे पढ़ा और पंद्रह टॉपिक पढ़ने के बाद दोस्तों मेरे को पता चला कि विवेक कुमार पांडे का जो सिलेबस है उतना ज़्यादा खास नहीं है। और एक चीज़ दोस्तों मैंने ये भी नोटिस किया कि अगर आप इंटरनेट से किसी के भी कोर्स को परचेज करते हैं तो वो अपने कोर्स में उतना ध्यान नहीं देते हैं और एक लिमिटेड चीज़ आपको पढ़ाते हैं जो उनको खुद या तो पता होता है या सिलेबस पे ऊपर ऊपर से पढ़ाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि विवेक कुमार पांडे जो अड्डा 247 के फैकल्टी मेंबर हैं, मैं यहाँ पे फ़ोटो भी ऐड कर दे रहा हूँ, वो ऊपर ऊपर से पढ़ा रहे थे और चीज़ों को एकदम भगा भगा के पढ़ा रहे थे। यहाँ समझा नहीं रहे थे चीज़ों को, समझाने पे कोई भी फोकस नहीं कर रहे थे, सब चीज़ को बोल रहे थे याद कर लेना, याद कर लेना। लेकिन कंप्यूटर साइंस में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको समझनी पड़ती है और अगर आप अच्छे से समझते हो तो बहुत लंबे समय तक आपको याद रहता है। तो ये एक चीज़ मेरे को बहुत बड़ा डिसएडवांटेज लगा। वही दोस्तों बाद में जब मैं मेरे को पता चला यार ये चीज़ तो इन्होंने कवर ही नहीं किया है, ये चीज़ भी इन्होंने नहीं कवर किया सिलेबस में, तो मैं खुद से जब सर्च करके यूट्यूब पे दूसरों की वीडियोस देखने लगा तो मेरे को पता चला इन्फीपीडिया करके एक चैनल है यूट्यूब पे, आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट दे दे रहा हूँ। ये एक मैम है, फ्री ऑफ कॉस्ट में इंटरनेट पे पढ़ाती है, बहुत अच्छा कंटेंट डिलीवर करती है। दोस्तों अगर आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो अभी हाल ही में मैंने मैम को दो दिन पहले मैंने मैम को रिक्वेस्ट किया है, हम लोगों की पूरी टीम है 1200 लोगों की, हम लोगों ने मैम को रिक्वेस्ट किया कि मैम BPSC 4.0 के लिए आप हमें पढ़ाइए, सारे सब्जेक्ट पढ़ाइए। मैंने उनको पेड बैच के लिए भी बोला, लेकिन मैम ने कोई भी पैसे नहीं, मतलब मैम पैसे लेने से इनकार कर दी और बोली कि फ्री ऑफ कॉस्ट में ही पढ़ाऊंगी। और पहले से उन्होंने फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर्स उन्होंने पढ़ा रखे हैं, जिसके अंतर्गत प्रोसेसर क्या होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर मेमोरी, ये सारी चीज़ उन्होंने ऑलरेडी वहाँ पे पढ़ा रखे हैं। डिजिटल सर्किट उन्होंने पढ़ा रखा है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर उन्होंने पढ़ा रखा है। इतना अच्छे लेवल का उन्होंने पढ़ाया दोस्तों कि मैं आपको बता नहीं सकता। और अगर आप दूसरे के चैनल पर जाओगे जैसे कि अड्डा 247 या फिजिक्स वाला, या बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि कंप्यूटर साइंस के कोर्स को बेच रहे हैं, ऑफर कर रहे हैं, उनसे बहुत ज़्यादा अच्छा गुना ये मैम पढ़ा रही है। और डेफिनेटली अगर आप इनके सिलेबस को फॉलो करते हैं, आप इनके वीडियोस को देखते हैं और अच्छे से इंप्लीमेंट करके आप पढ़ते हैं तो डेफिनेटली 80 क्वेश्चन बीपीएससी में आता है कंप्यूटर साइंस का, आराम से आप 60 से ऊपर क्वेश्चन आराम से आप बना लोगे। तो अब बात आती है दोस्तों कि ये जो विवेक कुमार पांडे है इनका क्या किया जाए। अड्डा 247 की ये फैकल्टी है, एक नंबर का मैं इनको बोलूँगा कि यार इतना भगा भगा के पढ़ाने का क्या ज़रूरत है। और स्टेट के लिए तो बहुत ज़्यादा टाइम भी था और ऐसा नहीं था कि चीज़ों को समझाया नहीं जा सकता। कंप्यूटर साइंस में दोस्तों एक नेटवर्किंग चैप्टर आते हैं जिसके अंतर्गत एक जिग्बी नाम का कॉन्सेप्ट आता है। जिग्बी पिछले बार भी सिलेबस में एग्जाम्स में पूछा गया था, उसके बारे में जो पूछा गया है, जो पूछा जाने वाला है, उसके ऊपर भी इन्होंने डिटेल में उतना कुछ नहीं बताया है, थोड़ा थोड़ा बता करके ऊपर ऊपर से केवल स्लाइड दिखा दिखा करके भगा देते हैं। तो मेरे को तो पर्सनली बहुत ज़्यादा वाहियात, बहुत ज़्यादा बुरा इनका जो कोर्स है वो लगा है। मैं इनको यूट्यूब पे टैग भी करूँगा अड्डा 247 को, और यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप स्टेट की तैयारी कर रहे हैं तो अड्डा 247 के कोर्स को आप बिल्कुल भी परचेज ना करें, ये आपके लिए वर्थलेस नहीं होगा। 800 जो भी पैसे ये चार्ज कर रहे हैं वो आपके वेस्ट होने वाले हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे अड्डा 247 को की जो टीम है जो लोग मैनेज कर रहे हैं उनको मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप सबसे पहले इस तरह के टीचर को फाइंड आउट करें कि जो टीचर बढ़िया से पढ़ा रहा है कि नहीं पढ़ा रहा है, स्टूडेंट का फीडबैक्स ले, तभी जाके आप उनको फर्दर आगे प्रोसीड करें। अब देखिए, मैं यहाँ पे विवेक सर को कोई भी नेगेटिव नहीं बोला, लेकिन मैं एक स्टूडेंट हूँ, मैं चाहता हूँ कि जो टीचर से मैं पढ़ूँ वो मेरे को अच्छे से पढ़ाए और पूरे सिलेबस को पढ़ाए, अच्छे से चीज़ों को कवर करे, ताकि मैं एग्जाम में परफॉर्म कर पाऊँ। तो ये वीडियो उसी के लिए है कि जो बच्चे अड्डा 247 के Course के पीछे भाग रहे हैं तो Course को परचेज ना करें, खुद से पढ़े। और इन्फीपीडिया जो मैंने बताया चैनल, वो बहुत अच्छा पढ़ा रही है। अभी मैं स्टेट क्वालिफाई आराम से कर जाऊंगा क्योंकि मैंने खुद पर्सनली बहुत मेहनत किया और थोड़ा बहुत आ, सर को भी जाता है, जो कि विवेक कुमार पांडे सर है, उनके भी Course मैंने पूरे देखे हैं, पूरा पढ़ा। और एक चीज़ और है दोस्तों कि आर्ट ऑफ teaching भी मैंने अड्डा 247 से मैं पढ़ रहा था, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा थ्योरेटिकल और उतने तरीके से चीज़ों को नहीं समझाया जा रहा था। तो मैं यूट्यूब पे अलग-अलग वीडियोस देखना चालू किया और पढ़ना चालू किया, तो मेरी आर्ट ऑफ teaching में करीब 30 में से 25 क्वेश्चन से ऊपर यहाँ पे स्टेट में सही होंगे, मैं खुद बनाया हूँ और स्टेट मेरा बहुत अच्छा गया है दोस्तों। तो मैं बीपीएससी के एग्ज़ाम के लिए लग गया हूँ और इस बार मैंने ठाना है कि बीपीएससी के एग्ज़ाम के लिए मैं कोई भी Course परचेज नहीं करूँगा, किसी भी Course में इनरोल नहीं करूँगा, खुद से मेहनत करूँगा और खुद से चीज़ों को फाइंड आउट करके चीज़ों को पढ़ूंगा। और ये तो बात था कंप्यूटर साइंस के लिए, लेकिन जनरल साइंस के लिए दोस्तों मैं मैंने सोचा है एक Course को परचेज करने के लिए। और ये जो Course है दोस्तों मैं परचेज करूँगा, आई थिंक ऑफिसर्स एकेडमी करके एक चैनल है जो पटना के एक सर है वो चलाते हैं, वो बहुत अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम मेरे दोस्त ने इनके ही Course को परचेज करके अच्छे से पढ़ करके और एग्जाम को क्वालिफाई भी कर लिया है। सो आई होप दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखा होगा तो आप ये समझ पाए होंगे कि अगर आप एक बीपीएससी के एस्पिरेंट्स हैं, चाहे आप टी आर ई 3 देने वाले हैं या टी आर ई 4 आप देने वाले हैं, तो Course को परचेज करने के पीछे मत भागिए, कंटेंट को समझिए, पढ़िए और खुद से चीज़ों को सर्च करके पढ़िए, ये ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल हो, होगा, जैसे कि मेरे लिए खुद हुआ है और मैं भी खुद बीपीएससी के लिए वैसा ही कर रहा हूँ। सो आई होप दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ, और चैनल पे आप नए हैं तो मेक श्योर नीचे रेड कलर का बटन दिखेगा उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।